Hello students, welcome to our YouTube channel. How are you all? I hope you all are healthy and safe. So students, अपने आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास थर्ड इंग्लिश का चैप्टर थ्री। तो आप सभी अपने इंग्लिश के बुक्स अपने साथ रखें ताकि आप भी मेरे साथ अपने चैप्टर की रीडिंग कर सकें और चैप्टर को अच्छी तरह समझ सकें। Chapter three water all around you. Chapter का नाम है वाटर ऑल अराउंड यू, यानी आपके चारों ओर पानी। ठीक है, चलिए इस चैप्टर की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करें। You know that there is water in the air that you can not see. क्या आप सभी को पता है हमारे आसपास जो हवा है उसमें भी पानी है, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देता। When it is not present very much in the air there will soon be rain. The wind gathers up and water that is on the land and in the oceans a little at a time. It carries the water up into the sky. The water stays there as long as the water that holds it is warm. When the air gets cool, the water forms little drops in the sky and falls down to the ground. This is how we get rain. हवा में पानी कहाँ से आया? जो हमारी नदियाँ हैं, तालाब हैं, जितने समुद्र हैं, इन सभी में जो पानी है वो धीरे-धीरे भाप बनकर हवा में उड़ता रहता है और जब ये भाप हवा में उड़ती हुई ऊपर की ओर जाती है और इसमें कूलिंग होती है, यानी जब ये ठंडी होती है तो ये पानी की ड्रॉप्स यानी पानी की बूंदें बनकर नीचे की ओर आती है और इस वजह से बारिश होती हुई हमें दिखाई देती है। ठीक है, in the morning you will see tiny drops of water on the grass, flowers and leaves. सुबह जब आप किसी गार्डन में अगर ग्रास, वहाँ की घास को देखें, वहाँ के फूल और पत्तियाँ देखें, तो आपको वहाँ उन फूलों पर और घास पर छोटे-छोटे पानी के ड्रॉप्स दिखाई देंगे। This water once in the air it is called dew. इस पानी को जो कि एक बार हवा में था और अब इन घास पर या फूलों पर पानी की ड्रॉप्स की फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम कहते हैं ड्यू यानी ओस। There are men who watch the sky and write down all the things they see. They use instruments to tell whether it is going to rain. Rain. बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि हमेशा स्काई की ओर देखते हैं और उसके बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं और वो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से हमें बताते हैं कि कब वर्षा होने वाली है। These people are called weather forecasters. इन सभी लोगों को हम वेदर फोरकास्टर्स कहते हैं, यानी मौसम विभाग के लोग जो हमें मौसम की जानकारी देते हैं।
They can tell us when and how much it is going will fall to the earth as rain, snow, hail और फॉग। ये सभी हमें बताते हैं कि कब और कितने समय और कितने अमाउंट में वर्षा होने वाली है या बर्फ़ गिरने वाली है या ओले पड़ने वाले हैं या धुंध पड़ने वाली है। This helps us to know what kind of clothes to wear and whether we should take our umbrellas or not. इससे हमें मदद मिलती है ये जानने में कि हमें किस तरह के कपड़े पहन के बाहर जाना चाहिए और क्या हमें अपने साथ अम्ब्रेला ले जाने की ज़रूरत है या नहीं। They tell us whether it is safe for aeroplanes to fly. और ये साथ में ये भी जानकारी देते हैं क्या ऐसे समय में एरोप्लेन्स का उड़ना सही है या नहीं। We need water to fill our rivers and oceans. If water did not fall on the earth but stayed in the air, all the flowers, food crops, animals and trees would die. हमारी नदियों और तालाब को भरने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। अगर सारा पानी सिर्फ हवा में घूमता रहे और वर्षा बनकर नीचे ना गिरे तो हमारे सभी पेड़ पौधे, हमारी फसलें, हमारे एनिमल्स जो हैं ये सभी मर जाएंगे, क्योंकि सभी को पानी की आवश्यकता होती है। We need water every day for many purposes. हर दिन हमें पानी की आवश्यकता होती है बहुत सारे कामों के लिए। पा, पानी को हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, कपड़े धोने के लिए, नहाने के लिए, भोजन पकाने के लिए और फसलों को पानी देने के लिए। इन सभी कामों में पानी का इस्तेमाल किया जाता है। Without it we can not live. इसके बिना हम नहीं रह सकते। The next time you pour water into a glass, remember where it comes from, and if you ever have to cancel a picnic because of the rain, don't get upset. तो अगली बार अगर जब आप गिलास में पानी डालें तो आप ध्यान रखें कि ये पानी आपको कहाँ से मिला, और अगर वर्षा की वजह से अगर आपको अपनी पिकनिक कैंसिल करनी पड़े तो आपको इससे दुखी नहीं होना चाहिए। The water in the air is just falling down to earth again so that you can have the drink and food you need and so that all the flowers and trees and everything else can grow. तो जो हवा में पानी था वही वर्षा बनके नीचे की ओर आ रहा है ताकि हम अपने पानी से संबंधित सभी ज़रूरतों को पूरा कर सकें, जैसे पीने के लिए और हमारी फसलों को भी पानी मिल सके ताकि हमें फूड भी अवेलेबल हो पाए। तो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर। I hope आप सभी को चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आप सभी इस चैप्टर की रीडिंग एक बार खुद से ज़रूर करें ताकि आप सभी की रीडिंग इम्प्रूव हो सके। Okay students, thank you for watching the video.